मेरे प्रिय भाई और बहनों, आज हम एक बहुत ही व्यावहारिक विषय पर मनन चिंतन करेंगे और वो विषय है प्रलोभन, परीक्षा, टेम्पटेशन। प्रलोभन एक सच्चाई है। एफेसियों के पत्र के अध्याय 6 उसके वाक्य 12 में संत पौलुस कहते हैं कि हमें दुष्ट आत्माओं से लड़ना पड़ता है। हमें दुष्ट आत्माओं से लड़ना पड़ता है। हर मनुष्य को प्रलोभन का अनु-, अनुभव होता है। हर मनुष्य को उम्र के अनुसार, परिस्थिति के अनुसार हर मनुष्य को किसी न किसी प्रकार के प्रलोभन से गुजरना पड़ता है। मत्ती के सुसमाचार के अध्याय 18 उसके वाक्य 7 में प्रभु यीशु स्वयं कहते हैं कि प्रलोभन अनिवार्य है, प्रलोभन अनिवार्य है। लेकिन याकूब के पत्र की अध्याय 1 उसके वाक्य 13 में याकूब स्पष्ट करते हैं कि प्रलोभन में पड़ा व्यक्ति ये ना सोचे कि यह प्रलोभन ईश्वर से आता है। ईश्वर किसी को प्रलोभन नहीं देता है, उल्टे ईश्वर चाहता है कि हर व्यक्ति का उद्धार हो। पहला तीमुथि अध्याय 2 उसके वाक्य 4 में संत पौलुस कहते हैं कि ईश्वर चाहता है कि हर व्यक्ति मुक्ति प्राप्त करें और सत्य को पहचान जाएं। स्तोत्रकार कहता है कि एक पापी के मृत्यु से ईश्वर को भी दुख होता है, तो ईश्वर हमारा विनाश नहीं चाहता है। प्रलोभन देता कौन है, इसके बारे में पेतरुस के पहले पत्र के अध्याय 5 वाक्य 8 में पेतरुस कहते हैं, आप संयम रखें, जागते रहें, आपका शत्रु शैतान दहाड़ते सिंह की तरह विचरता है, ढूंढते रहता है कि किसे फाड़ खाए। शैतान हर मनुष्य को प्रलोभन में डालने के लिए प्रयास करते रहता है। हर मनुष्य को प्रलोभन में डालने के लिए प्रयास करते रहता है। देखिए, हम मनुष्य हैं, हम कमजोर हैं, हमारे अंदर कई प्रकार की दुर्बलताएँ हैं। ये कमजोरियां कौन जानता है? सबसे पहले हम स्वयं जानते हैं। हम जानते हैं कि हमारी क्या कमजोरी है। ईश्वर भी जानता है कि हमारी क्या कमजोरी है। शायद हमारे साथ रहने वाले लोग भी जानते होंगे हमारी क्या, क्या कमजोरी है। एक चौथा व्यक्ति है जो हमारी कमजोरियों को जानता है। मालूम कौन है वो? शैतान जानता है।
ईश्वर आपकी कमजोरी को जानता है, साथ ही साथ शैतान को भी आपकी कमजोरी के बारे में मालूम है। बाइबल कहती है, वचन कहता है कि शैतान को वचन भी मालूम है। जब प्रभु यीशु की का प्रलोभन लिया गया, परीक्षा ली गई, उस समय शैतान ने स्वयं बाइबल से वचन उद्धरित किया, यानी शैतान को बाइबल मालूम है। प्रभु यीशु जहां कहीं भी जाते थे, अवधूत दुष्टात्माएं शैतान यीशु को पहचान लेता था। उसको मालूम है कि हमारी क्या कमजोरियां हैं और हमारी कम, हमारा कमजोर पक्ष क्या है। और जानते हैं शैतान उस कमजोर पक्ष पर ही प्रहार करता है, मारता है। वो हमारी कमजोरी को जानता है और वहीं मारता है जहां पे हम कमजोर हैं। दो तीन उदाहरण मैं आपको देता हूं। खेलकूद का उदाहरण लीजिए, फुटबॉल का गेम हो रहा है। जब फुटबॉल का गेम हो रहा है, एक टीम दूसरे टीम की कमजोरी को देखने का प्रयास करता है, ये परखने का प्रयास करता है कि उस टीम की क्या कमजोरी है। दाएं कमजोर है, बाएं कमजोर है, सेंटर कमजोर है, बैक कमजोर है। टीम इसका पता लगाता है और उस कमजोर पक्ष को ही वो इस्तेमाल करता है। उस कमजोरी के जरिए वो जीतता है। आपने बॉक्सिंग देखा है, बॉक्सिंग में बॉक्सिंग करने वाले एक दूसरे की कमजोरी देखने का प्रयास करता है। कौन सा पक्ष कमजोर है, दाएं पक्ष कमजोर है, बाएं पक्ष कमजोर है, नीचे कमजोर है, ऊपर कमजोर है, स्पीड में कमजोरी है। बॉक्सिंग करने वाला उस व्यक्ति को वही मारेगा जहां पे उसकी कमजोरी है। जब लड़ाई होती है, युद्ध होता है, एक देश दूसरे देश के से युद्ध करता है, देश ये पता लगाने का प्रयास करता है, सेना ये पता लगाने का प्रयास करती है कि कौन सी जगह कमजोर है। जिस जगह पे कमजोरी है, जहां पर सेना कम है, उस जगह से होकर वे अंदर प्रवेश करते हैं। उसी तरह शैतान भी हमारे साथ करता है। वो जानता है कि हमारी कमजोरी क्या है और उस कमजोर पक्ष को ही वो मारता है, वहीं वो प्रहार करता है। हमारी कमजोरियां क्या हैं, एक एक उदाहरण मैं लेना चाहता हूं, इसीलिए मैंने कहा व्यावहारिक विषय पर हम मनन करेंगे। किसी की कमजोरी उसका क्रोध है, वो स्वभाव से क्रोधी है, छोटी छोटी बातों के लिए चिढ़ जाता है, गुस्सा करता है, क्षमा नहीं कर पाता है। शैतान उसकी इस कमजोरी को जानता है, इसीलिए उसको उकसाने के लिए परिस्थितियां उत्पन्न करता है।
उसको भिड़ाने के लिए लोगों को भेजता है। ऐसी बातें बोली जाती हैं कि उसके अंदर क्रोध आ जाए, वो बरगला जाए, वो चिल्लाएँ, चीखे, गाली दें, मारें, पीटें, सब कुछ बर्बाद करें। शैतान ये करता है, उसकी कमजोरी का फायदा उठाता है, कमजोर पक्ष को मारता है। दूसरा उदाहरण लेंगे। दूसरा व्यक्ति है जिसके अंदर धन के प्रति मोह है, लालच है। उसके दिमाग में हमेशा वही रहता है, पैसा पैसा पैसा। धन के प्रति उसके अंदर इतना ज्यादा लालच है, इतना मोह है कि वो धन कमाने के बारे में ही सोचते रहता, सपना देखता है। शैतान उसको सपना दिखाते रहता है, उसको सपना दिखाते रहता है, उसके पास लुभाने वाली बातें लाता है। ऐसे करोगे, ऐसे करोगे तो तुमको बहुत पैसा मिलेगा, इस बिजनेस को छोड़कर वो बिजनेस शुरू करोगे बहुत पैसा मिलेगा। लुभाने वाली बातें लाता है। आज के जमाने में आप जानते हैं नेट के द्वारा बहुत सारे लोग लुभाए जाते हैं। मैं ऐसे कई लोगों को जानता हूँ जो इसमें फंस गए हैं, अच्छे खासे लोग फंस गए हैं। नेट में मैसेज आता है कि मैं आपके काम से बहुत संतुष्ट हूँ, हम आपके काम को जानते हैं, हम आपकी मदद करना चाहते हैं, हम आपको इतने करोड़ रुपए देना चाहते हैं, आप हमसे संपर्क में रहिए। और लोग संपर्क में रहते हैं। धीरे धीरे उसका बैंक अकाउंट माना जा, माना, मांगा जाता है और उससे कहा जाता है कि आप इतना लाख रुपए बैंक में डालिए, आपके पैसे को हम रिलीज करना चाहते हैं। एक जाल है, ऐसे में हजारों हजारों लोग फंसे हैं। हमारे साथ काम करने वाले एक भाई की सास, उन्होंने जिंदगी भर जितना कमाया था सारा पैसा चला गया। इसी तरह लुभाने वाली बातें बोली जाती हैं नेट के द्वारा और पैसा ऐंठा जाता है, पैसा लिया जाता है, उसके बाद वे गायब हो जाते हैं, उनका कोई पता नहीं चलता है कि वो कहाँ के हैं, कौन हैं। पैसे के लालच में आकर इंसान इसी तरह करता है। एक साधारण सी नारी है, वो घरों में बर्तन मांज कर जीती है। कई जगह पर काम करने से उसने कुछ पैसा कमाया था, करीब चालीस हजार रुपये उसने बैंक में जमा किया था। जिस जगह पे वो काम कर रही है वहां की मालकिन ने पूछा तुम्हारे पास कुछ पैसा है? उसने कहा चालीस हजार रुपये बैंक में है। उसने कहा दे दो, मैं इसको तिगुना करके एक महीने में दे दूंगी। उसने दे दिया, आज तक उसको पैसा वापस नहीं मिला है।
लोग कहते हैं बेचारा बेचारा नहीं है, लालची। तो पैसे के प्रति मोह उत्पन्न करने वाले लोग आएँगे, ऐसी बातें आएँगी, बेईमानी करने के लिए आसान तरीके बताए जाएँगे, चोरी करने के लिए आसान तरीके बताए जाएँगे। शैतान उस व्यक्ति को उस लालच में डुबाना चाहेगा, फंसाना चाहेगा, बर्बाद करना चाहेगा। शैतान हमारे कमजोर पक्ष को जानता है। किसी के अंदर वह लालच होगा, धन के प्रति मोह होगा। किसी और के अंदर लैंगिकता उसकी कमजोरी है, सेक्स, सेक्स या लैंगिकता उसकी कमजोरी है। आसानी से किसी नर नारी के साथ रिश्ता जोड़ देता है, बिना पता लगाए उसके साथ शारीरिक संबंध भी जोड़ देते हैं। गंदी गंदी फिल्में देखते हैं, चित्र देखते हैं, उसी के बारे में सोचते रहते हैं। शैतान ऐसे लोगों को गुदगुदाने वाली बातें लाएगा, ऐसे लोगों को गुदगुदाने वाले लोगों को भेजेगा जो उसके चारों ओर चक्कर काटता रहेगा। पुराने विधान में हम पढ़ते हैं न्यायकर्ताओं के ग्रंथ में सैमसन के बारे में। सैमसन के अंदर पवित्र आत्मा का सामर्थ्य था, वो शक्ति शारीरिक शक्ति के रूप में प्रकट होती थी, लेकिन कैसे फिलिस्तियों ने उसकी शक्ति को छीन लिया। उसकी शक्ति को क्षय करने के लिए उन्होंने एक नारी को लगाया और वो नारी सैमसन के चारों ओर चक्कर काटती रही। धीरे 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 उस नारी ने सैमसन को अपने वश में कर लिया। नतीजा आप जानते हैं, सैमसन ने अपनी शक्ति का रहस्य बताया और वहीं सैमसन कमजोर पड़ जाता है। शैतान यही करता है, ऐसी परिस्थितियाँ उत्पन्न करेगा जहाँ पर हम गिर जाएँगे। हमारी वासना को, हमारी लैंगिकता को ज्यादा प्रभावित करने वाली परिस्थितियाँ उत्पन्न करेगा। हम पढ़ते हैं शमूएल के दूसरे ग्रंथ के अध्याय 11 में दाऊद के पतन के बारे में। वचन में लिखा हुआ है, शाम के समय दाऊद इसराइल का राजा अपने महल के छत पर टहल रहा था और उस समय उसने देखा कि एक नारी नहा रही है। आप बताइए, शाम को कौन नारी नहाती है? सुबह नहाती है, दोपहर को नहाती है, शाम को। शैतान ने दाऊद को गिराने के लिए एक नाटक किया, एक परिस्थिति उत्पन्न किया। उस नारी के नंगे बदन को देखकर दाऊद परेशान हो गया। उसके साथ रमण करने, सेक्स करने का उसके अंदर मोह आया, इच्छा आई। उसने ऐसा ही किया और उसके द्वारा दाऊद और उसके परिवार का पतन होता है।
शैतान हमारी कमजोरी को जानता है, उसके अनुसार परिस्थितियाँ उत्पन्न करता है। मोबाइल में ऐसे चित्र और ऐसी फिल्में भेज देगा, खोलते ही वही आ जाएगा, बिना ढूंढे आपको मिल जाएगा, क्योंकि वो आपके, आपके पक्ष को, कमजोर पक्ष को जानता है। इसी तरह ऐसी बातचीत लोग करने लगेंगे, अचानक फोन कॉल आ जाएगा किसी का, इसी तरह की बातें करने लगेगी या करने लगेगा कि आप धीरे से उसके, उसके वश में हो जाएँगे। शैतान हमारी कमजोरी जानता है, वो जानता है कि यह लैंगिक पक्ष में कमजोर है, इसके अंदर बहुत ज़्यादा वासना है और उसके ज़रिए उसको बर्बाद करने के लिए शैतान प्रयास करेगा। अगली दुर्बलता है पेटूपन, भोजन पर बहुत ज़्यादा जोर। कई लोग होते हैं बहुत ज़्यादा पेटू होते हैं, खाने वाले, खाना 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 खाना, जहां भी जब भी खाना मिले खा जाएंगे, खाने पर जोर देते हैं। शैतान उसके लिए भी प्रबंध करेगा, पार्टी पर पार्टी आ जाएगी, दावत पर दावत आ जाएगा, निमंत्रण पर निमंत्रण आ जाएगा, उसको खाने पीने में लगा देगा। उसका आध्यात्मिक जीवन बिगड़ जाएगा, उसका पारिवारिक जीवन बढ़ जाएगा, बिगड़ जाएगा, सामाजिक जीवन बिगड़ जाएगा, उसकी पढ़ाई अन्य बातें बिगड़ जाएंगी। वो तो खाने पीने में लगा हुआ है, उसके लिए शैतान प्रबंध करेगा। कुछ लोग नशे के गुलाम हैं, शैतान उसके लिए भी प्रबंध करेगा। ऐसे लोगों को भेजेगा जो आसानी से उसको नशा दे दें। कहते हैं नशा खाने वालों की एक ही बिरादरी होती है, वहां पे मुफ्त में बहुत दिया जाता है, बोलते हैं आ लो, आ जाओ, पी जाओ, बिना पैसे के भी आपको नशा मिल जा जाता है। तो शैतान ऐसे लोगों का प्रबंध करेगा, ऐसी जगहों का प्रबंध करेगा। नशेड़ी इंसान, शराबी इंसान जहां भी जाए, पहली बार पहुंच जाए, तुरंत उसकी नजरें शराब की दुकान पर पड़ेगी, वो दुकानें एकदम हाईलाइट हो जाएंगी। शैतान ये करता है, वो हमारी कमजोरी के अनुसार हमें मारता है। कुछ लोगों की कमजोरी है कपड़ा, फैशन। बहुत सारे लोग ऐसे हैं, हर रोज नए कपड़ा पहनना चाहते हैं, अच्छे अच्छे कपड़ा पहनना चाहते हैं, फैशन के कपड़ा पहनना चाहते हैं, और शैतान उनको भी गुदगुदाने वाली बातें ले आएगा, नए नए फैशन, फैशन दिखाएगा। किसी भी शहर में जाएंगे तुरंत फैशन की चीजें, कपड़े दिखाई देंगे।
शैतान उसको उकसाने के लिए, उसको मोहित करने के लिए प्रयास करेगा ताकि उसी में उसकी जिंदगी गुजर जाए, सारा पैसा उसी में बर्बाद हो जाए। अच्छा खासा काम कर सकता था, लोगों की सेवा कर सकता था, लेकिन फैशन में, कपड़े में उसका सारा पैसा जा रहा है, उस पर उसका ध्यान जा रहा है, पढ़ाई कमज़ोर हो जाती है, अन्य बातें कमज़ोर हो जाती हैं, सारा फैशन पर उसका मन लगा देता है। शैतान ऐसा करता है। किसी का कमज़ोर पक्ष आलस्य हो सकता है। आलस्य, सोना चाहता है, हमेशा नींद आती है, कुछ करने की इच्छा नहीं होती है। शैतान उसके अंदर ऐसा मनोभाव, ऐसे फीलिंग्स, ऐसा विकार लाएगा कि उसको लगेगा कि मैं बीमार हूं। उसके मुंह से हमेशा आपको सुनने को मिला, मुझे म-, म-, बीमार बीमार सा लगता है, बीमार बीमार सा लगता है, बड़ी कमजोरी लगती है। कमजोर नहीं है लेकिन लगती है। शैतान उसको इस तरह कमजोर महसूस करने देता है। आलस्य में आकर वो अपना काम टाल देता है, आज नहीं कल करेंगे। शैतान रोज इसी तरह कल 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 करने के लिए उसको मजबूर करेगा। कोई ना कोई कारण बता देगा कि कल क्यों करें, आज क्यों करना है। जो आज करना चाहिए था आज ही करना चाहिए था, लेकिन नहीं करेगा, कल करेंगे। कल सोचेगा आज अच्छा दिन नहीं है, कल करेंगे। टालने की प्रवृत्ति लाता है। जिसके अंदर आलस्य है, शैतान उसको उसी जगह पर मारता है। इस तरह उसकी जिंदगी बर्बाद हो जाती है। कितने ऐसे लोगों से मैं मिला हूं। कल ही एक दंपति मेरे पास आए थे। उनका कहना है कि उनके भाई और उनकी पत्नी को, दोनों को सरकारी नौकरी मिली है। भाई नौकरी पे जाना ही नहीं चाहता, हेडमास्टर है, जाना ही नहीं चाहता। उसके अंदर आलस्य भर दिया शैतान ने, और ज्यादा उसको नशा भी खिलाए पिला दिया। उसको आलस्य से ही मारने का प्रयास करेगा शैतान। कुछ लोगों की कमजोरी मजाक करना है। जिंदगी को उन्होंने मजाक में लिया है। हर जगह हंसना, मुस्कुराना, मजाक करना, हर बात को मजाक में परिवर्तित करना। सारी जिंदगी हंसी मजाक में बीत जाती है। जिंदगी को गंभीरता पूर्वक नहीं लेता है। उसके लिए भी शैतान प्रबंध करेगा, हंसी मजाक के लोगों को ले आएगा, हंसी मजाक की बातें लेके आएगा और वो उसी में खो जाएगा। हंसी मजाक में जिंदगी और समय गुजरता है, कुछ नहीं कर पाता है, कुछ हासिल नहीं कर पाता है।
परिवार को संभाल नहीं पाता है, बच्चों को संभाल नहीं पाता है, ढंग से पढ़ाई नहीं कर पाता है, हँसी मजाक में समय बीत गया। शैतान उसको हँसी मजाक कराने वाले लोगों से मिलवाएगा, ऐसी परिस्थितियाँ उत्पन्न करेगा कि वो हँसी मजाक में ही अपने आप को बर्बाद करेगा। शैतान यही चाहता है। तो शैतान हमारे कमजोर पक्ष को जानता है और वहीं हमें मारता है। वो हमारे ब-, मजबूत पक्ष को भी जानता है। मेरा मजबूत पक्ष क्या है? हो सकता है कि मेरे लिए, अब मैं, मैं अपना उदाहरण देता हूं, मेरे लिए एक मजबूत पक्ष है बोलना, वचन सुनाना, बोलना एक मजबूत पक्ष है। हिम्मत है, धैर्य है, कला है, प्रभु की कृपा है। शैतान इसी पक्ष को इस्तेमाल करेगा, इसके द्वारा बुराइयाँ बुलवाएगा। किसी के अंदर प्रेम करने की क्षमता है, बहुत अच्छा है, प्रेमी इंसान है, शैतान उसी प्रेम को उसकी बर्बादी के लिए इस्तेमाल कर सकता है। तो शैतान हमारी दुर्बलता और हमारे बल दोनों को अपने कार्य के लिए इस्तेमाल कर सकता है, बर्बादी के लिए इस्तेमाल कर सकता है। शैतान हमारी पसंद जानता है, हमें हमारी पसंद जानता है और हमारी पसंद की चीजें हमारे सामने रखता है। मैं एक दो उदाहरण देता हूं। मान लीजिए बंसी लगाकर आप मछली पकड़ रहे हैं, तो क्या लगाएँगे वहां पे? चारा लगाएँगे जो मछली को पसंद है। च्युइंगम लगाएँगे तो मछली नहीं फंसेगी। च्युइंगम लगाने से मछली नहीं फंसेगी। हाँ, आपको पसंद है लेकिन मछली को पसंद नहीं है। तो मछली को जो पसंद वाली चीज है उसी चीज को हुक पर लगाते हैं, कांटे पर लगाते हैं, और मछली उसी के मुँह में आ जाती है, उसको मुँह में ले लेती है और आप मछली को पकड़ लेते हैं। शैतान इसी तरह हमारे साथ करता है। हमारी पसंद की चीज वो जानता है, वो हमारे मुँह में लगाता है, हमारे पास लाता है और हमको फंसा लेता है। एक और उदाहरण लीजिए, हमारे घरों में बहुत चूहे हैं और चूहा पकड़ने के लिए चूहा दाने में हम क्या रखते हैं? वही चीज रखते हैं जो चूहा को बहुत प्रिय होता है। वही चीज रखते हैं जो चूहा को बहुत प्रिय होता है। जो आपको प्रिय होता है उसको रखने से चूहा नहीं ले-, चूहा नहीं आएगा। वही चीज उसके अंदर रखेंगे, उसके मुँह पर रखेंगे जो चूहे को प-, पसंद है, अंदर भी रखेंगे जो चूहे को पसंद है, धीरे से चूहा आएगा, खाने लगेगा और चूहा दाने के अंदर फंस जाएगा। शैतान भी हमारे साथ यही करता है। हमें फंसाने के लिए हमारी पसंद की चीजें हमारे सामने प्रस्तुत करता है और अपने वश में कर लेता, हमें फंसा देता है।
इसलिए हमें क्या करना चाहिए? हमें बचे रहना चाहिए, संभलना चाहिए। प्रभु यीशु का उदाहरण लीजिए। मैंने आपसे कहा कि प्रभु यीशु ने कहा प्रलोभन अनिवार्य है। सुसमाचारों में हम पढ़ते हैं कि प्रभु यीशु का प्रलोभन हुआ था, प्रभु यीशु की परीक्षा हुई थी। किस समय हुई थी? चालीस दिन और चालीस रात उपवास और प्रार्थना के दौरान उनकी बराबर परीक्षा होती रही, अलग-अलग प्रकार की परीक्षाएँ। लेकिन चालीस दिन और चालीस रात के उपवास और प्रार्थना के बाद जब वो पवित्र आत्मा और सामर्थ्य से भर गए, उस समय शैतान उसकी उनकी परीक्षा लेने के लिए आता है। तीन प्रकार की परीक्षाएँ वहाँ पे बताई गई हैं। पहली परीक्षा परीक्षा क्या है? शैतान जानता था कि प्रभु यीशु बहुत भूखे थे। चालीस दिन और चालीस रात उपवास करने से उनका शरीर बिल्कुल कमजोर हो गया था और उनके लिए सबसे आवश्यक चीज भोजन था। शैतान ने प्रभु को एक आसान तरीका बताया, तुम्हारे अंदर शक्ति है, पत्थरों को रोटी बना लो और खाओ। शैतान ने प्रभु को ये इशारा किया कि तुम्हारे अंदर जो शक्ति है वो अपने इच्छा की पूर्ति के लिए, इस समय की आवश्यकता की पूर्ति के लिए इस्तेमाल करो। पत्थरों को रोटी बनाओ और खा जाओ, तुम जिंदा रहोगे, सही सलामत नीचे पहुँच जाओगे पहाड़ से। पहला प्रलोभन। दूसरा प्रलोभन क्या था कि यीशु को मंदिर के चोटी तक ले गया और कहा कि इसमें यहाँ से कूदो, कूदो, क्योंकि लिखा हुआ है कि तुम्हारे स्वर्गदूत तुम्हें बचा लेंगे, तुम्हें कुछ नहीं होगा, तुम आध्यात्मिक रूप से अभी परिपूर्ण हो, परिपक्व हो, ऊपर से कूदो, अपनी महिमा दिखाओ, बोलो मैं कौन हूँ, अपनी शान दिखाओ, महिमा दिखाओ, शक्ति दिखाओ, इस तरह नाम कमाओ, यश कमाओ, लोग तुम्हें मानेंगे। तीसरा प्रलोभन क्या था? पहाड़ के ऊपर ले चलता है और कहता है कि सारा वैभव मेरा है, मेरी आराधना करो। धन वैभव दिखाता है, धन और वैभव ये सब कुछ तुम्हें मिल जाएगा, क्या तुम नहीं चाहते? तो प्रभु यीशु को भी उकसाने का प्रयास किया, प्रभु यीशु को भी फंसाने का प्रयास किया, लेकिन प्रभु यीशु फंसे नहीं। प्रभु ने क्या कहा? हट जाओ शैतान। प्रभु ने हमारे सामने एक सुंदर उदाहरण रखा है कि शैतान के साथ, परीक्षक के साथ, प्रलोभनकर्ता के साथ हमें कैसा व्यवहार करना चाहिए। हट जाओ शैतान।
इसलिए हमें क्या करना चाहिए? मार्कुस का सुसमाचार अध्याय 14 उसके वाक्य 38 में प्रभु कहते हैं, जागते रहो और प्रार्थना करते रहो। जागते रहो और प्रार्थना करते रहो। पहला पेतरुस अध्याय 5 वाक्य 8 में पेतरुस कहते हैं, आप संयम रखें और जागते रहें। लूकास अध्याय 21 वाक्य 34 में प्रभु कहते हैं, सावधान रहो। हमें क्या करना चाहिए? प्रार्थना करना चाहिए, जैसा कि मैंने कहा। उसके साथ साथ हमें अपने कमजोर पक्ष को जानना चाहिए। मेरी कमजोरी क्या है, ये जानकारी, ये ज्ञान ही अपने आप में बहुत बड़ी बात है। मेरी कमजोरी क्या है? क्या मेरी कमजोरी क्रोध है? मेरी कमजोरी लालच है? मेरी कमजोरी सेक्स है, वासना है? मेरी कमजोरी भोजन है, पेटूपन है? मेरी कमजोरी नशा है? मेरी कम, कमजोरी फैशन, कपड़ा है, आलस्य है, मजाक है? मेरी कमजोरी को पहचानना चाहिए और वहां पहरा बैठाना चाहिए, उस पर ध्यान देना चाहिए। ये जानना चाहिए कि उसके द्वारा मुझे गिराने वाला है। वो दहाड़ते सिंह की तरह विचरता ढूंढते रहता है। इसीलिए मुझे मेरी कमज-, मेरे कमजोर पक्ष को पहचानना है और पहरा बैठाना है, प्रभु की उपस्थिति लानी है और ध्यान देना है। शैतान के हर प्रकार के उस तरह के फंसाने वाली बातों से बच के रहना है, सावधानी बरतनी है। विशेष करके उस, उस पक्ष के मामले में बहुत सावधानी बरतनी है कि आपके अंदर लैंगिकता संबंधी कमजोरी है, सावधानी बरतिए। हर कमजोरी के बारे में हमें सावधानी बरतनी होगी। एक विश्वासी का जीवन कठिन है। अंग्रेजी में कहा जाता है, it is like walking on a tight rope. एक टाइट रस्सी के ऊपर चलने के बराबर है। बहुत कठिन है, आसान नहीं है। हम मत्ती के सुसमाचार के अध्याय 7 वाक्य 13 और 14 में प्रभु यीशु कहते हैं, संकरे द्वार से प्रवेश करो। चौड़ा है वो फाटक, विस्तृत है वह मार्ग जो विनाश की ओर ले जाता है, उस पर चलने वालों की संख्या बड़ी है, किंतु संकरा है वो द्वार और संकीर्ण है वो मार्ग जो जीवन की ओर ले जाता है, जो उसे पाता है उनकी संख्या थोड़ी है। तो प्रभु कहते हैं सकरे द्वार से प्रवेश करो, बहुत संभाल के चलो। लूकास के सुसमाचार के अध्याय 12 उसके वाक्य 35 में प्रभु कहते हैं, तुम्हारी कमर कसी रहे और तुम्हारे दीपक जलते रहे।
तुम्हारी कमर कसी रहे और तुम्हारे दीपक जलते रहें। हमें सावधान रहना है, प्रभु हमें समझाते हैं। हर समय सावधान रहना, कमर कसे रहना, दीपक जलाते जलाए रखना। इब्रानियों के पत्र के अध्याय बारह उसके वाक्य एक में बहुत सुंदर वचन है। पौलुस कहते हैं, जब विश्वास के साक्षी इतनी बड़ी संख्या में हमारे चारों ओर विद्यमान हैं, तो हम हर प्रकार की बाधा दूर कर अपने को उलझाने वाले पाप को छोड़कर और ईसा पर अपनी दृष्टि लगाकर धैर्य के साथ उस दौड़ में आगे बढ़ते जाएँ जिसमें हमारा नाम लिखा हुआ है। ईसा पर अपनी दृष्टि लगाकर धैर्य के साथ उस दौड़ में आगे बढ़ते जाएँ जिसमें हमारा नाम लिखा गया है। मेरे प्रिय विश्वासी भाई और बहनों, मसीह भाई और बहनों, हमारे जीवन में प्रलोभन आएँगे। कुछ लोग सोचते हैं कि युवावस्था के बाद प्रलोभन समाप्त हो जाएगा, बिल्कुल नहीं। एक बार एक जवान व्यक्ति अपने दादा से पूछ रहा था, दादाजी ये प्रलोभन कब खत्म होगा? पचहत्तर साल के दादाजी ने कहा कि बेटा मैं भी यही सवाल कर रहा हूं। मरने तक हमें प्रलोभनों का सामना करना पड़ेगा, अलग-अलग रूप से अलग-अलग प्रकार का प्रलोभन। एक सबसे खतरनाक प्रलोभन है निराशा, जो बुजुर्गों के जीवन में कई बार देखने को मिलता है। तो हमें अलग-अलग प्रकार के प्रलोभनों का सामना करना पड़ेगा, मरने तक हमें प्रलोभनों का सामना करना पड़ेगा। हमें सतर्क रहना है। प्रभु यीशु कहते हैं सावधान रहो। पेतरुस कहते हैं आप संयम रखें, जागते रहें, हमारी कमर कसी रहे। आइए हम प्रार्थना करें। प्रभु यीशु धन्यवाद देते हैं इन पलों के लिए, तेरे पवित्र वचनों के लिए धन्यवाद देते हैं, तेरे द्वारा दिए गए सारे ज्ञान के लिए धन्यवाद देते हैं। इन वचनों के द्वारा तू स्वयं हमसे बोल रहा था, मैं विश्वास करता हूं। प्रभु यीशु इस समय इन वचनों को सुनने वाले मेरे भाई बहनों के लिए मैं प्रार्थना करता हूं, अपने लिए भी प्रार्थना करता हूं। अपने जीवन के कमजोर पक्षों को जानने, पहचानने और उन पक्षों पर ध्यान देने की कृपा दीजिए। ये जानने की कृपा दीजिए कि हमारा शत्रु शैतान दहाड़ते सिंह की तरह विचरता है, ढूंढते रहता है कि किसे फाड़ खाएँ। ये जानने के लिए हमें हर समय आकाश के दुष्ट आत्माओं से लड़ना पड़ता है।
जीवन के इस लंबे संघर्ष में प्रभु यीशु जीतने के लिए हमें कृपा दीजिए। शैतान की चाल को जानने के लिए हमें कृपा दीजिए। प्रार्थना के द्वारा हमें शैतान के हर चाल पर जीतने के लिए हमें कृपा दीजिए। हर समय सावधान रहने के लिए हमें कृपा दीजिए। हर समय संयम रखने के लिए हमें कृपा दीजिए। प्रभु यीशु इन वचनों के द्वारा हमारे हृदय और मन को शुद्ध और पवित्र कीजिए। हमारी दुर्बलताओं को जानने के लिए कृपा दीजिए। उन दुर्बलताओं पर हम तेरे शक्ति के द्वारा, तेरे सामर्थ्य के द्वारा, पवित्र आत्मा की शक्ति के द्वारा जीत पा सकें। प्रभु हमारी प्रार्थना को ग्रहण कर। आमीन।